जो लड़ा था सिपाहियों की तरह, ऐसा भारत में बादशाह न हुआ। रूह तो हो गई थी तन से जुदा, हाथ तलवार से जुदा न हुआ।
वर्तमान समय में भी टीपू सुल्तान के चरित्र को कलंकित करने के लिए तरह तरह की बातें बोली जाती हैं तरह तरह के तर्क दिए जाते हैं तरह तरह के प्रमाण दिए जाते हैं और इतिहास के कई सारे लेखकों को कोट किया जाता है। लेकिन जितने भी कलंक टीपू सुल्तान पर लगाए जाते हैं, वे सब झूठे और बेबुनियाद हैं। इसी के पड़ताल हम इस video में करेंगे। इस video में ही नहीं, बल्कि आने वाली तीन चार video में करेंगे। और ये सब वीडियोस देखने के बाद आपको स्पष्ट हो जाएगा और मैं आशा करता हूँ कि आपकी राय टीपू सुल्तान के बारे में बेहद स्पष्ट और साफ हो जाएगी। प्रसिद्ध इतिहास लेखक जेम्स मिल को छोड़कर बहुत कम अंग्रेज लेखक ऐसे हैं जिन्होंने टीपू सुल्तान के चरित्र के साथ न्याय करने की कोशिश की हो। इनमें से अधिकांश लेखकों ने टीपू को बदनाम करने के भरसक प्रयत्न किए हैं। यहाँ तक कि मुसलमान लेखकों को धन देकर उनसे फारसी में सुल्तान टीपू की कल्पित जीवनियाँ लिखवा डाली गई थी और ये सारे काम अंग्रेज़ों ने किए थे। इन अंग्रेज़ों के ज़र खरीद भारतीय लेखकों की पुस्तकों में टीपू के अत्याचारों के अनेक कल्पित किस्से भरे हुए हैं। संसार के इतिहास में शायद बहुत ही कम लोगों के चरित्र पर इतने अधिक झूठे कलंक लगाए गए होंगे जितने उन भारतीय वीरों के चरित्र पर लगाए जाते हैं जिन्होंने समय समय पर इस देश के अंदर अंग्रेजी राज के जमने को रोकने का प्रयत्न किया था। प्रसिद्ध अंग्रेज इतिहास लेखक सर जॉन के, जो सन अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता युद्ध के बाद इंग्लिस्तान के भारत मंत्री के दफ्तर में राजनीतिक और गुप्त विभाग का सेक्रेटरी रहा था, उसने साफ-साफ लिखा है कि हम लोगों में यह प्रथा है, यानी अंग्रेज़ों में यह प्रथा है कि पहले किसी देसी नरेश का राज्य छीनते हैं और फिर उस पर तथा उसके उत्तराधिकारी बनने वाले पर झूठे कलंक लगाकर उन्हें बदनाम करते हैं। ये बात भी एक अंग्रेज़ की ही बोली हुई है। मुख्य तौर पर दो तरह के इल्ज़ाम टीपू सुल्तान पर लगाए जाते हैं। एक यह कि अपने अंग्रेज़ कैदियों के साथ उसका व्यवहार अत्यंत क्रूर था और दूसरा यह कि टीपू सुल्तान एक धर्मांध मुसलमान था। इसकी पड़ताल हम एक एक करके करते हैं। पहले इल्ज़ाम के विषय में मैं केवल इतना कहूँगा कि सवाए कप्तान बेयर्ड जैसे अंग्रेज़ कैदियों के बयानों के और इस क्रूर व्यवहार की कोई गवाही नहीं मिलती है और ये अंग्रेज़ कैदी न तो निष्पक्ष माने जा सकते हैं और न सर्वथा सत्यवादी। इसके अलावा यदि बेयर्ड और उसके साथियों के सारे बयान सही मान लिए जाएं तो वे सब अत्याचार जो टीपू ने बेयर्ड और उसके साथी अंग्रेज़ों पर किए थे, उन अत्याचारों के मुकाबले बिल्कुल फीके मालूम होते हैं जो अंग्रेज़ों ने मैसूर के इन्हीं युद्धों में अपने हिंदुस्तानी कैदियों और मैसूर की प्रजा के साथ किए थे। साथियों, कप्तान बेयर्ड का किस्सा मैं एक अलग से video में बता चुका हूं। अगर आप उसे सुनना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाकर video देख सकते हैं।
दूसरा इल्ज़ाम इस देश में हिंदू मुसलमान वैमनस्य को बढ़ाने का अंग्रेज़ लेखकों के हाथों में सदा से एक खास साधन रहा है। टीपू सुल्तान पर इस इल्ज़ाम के संबंध में मैं सबसे पहले इतिहास लेखक जेम्स मिल की राय आपको बताना चाहता हूँ। उसने लिखा है कि टीपू के चरित्र की एक और विशेषता उसकी धार्मिकता थी। उसके मन पर इस धार्मिक भाव का अत्यंत गहरा प्रभाव पड़ा था। दिन का अधिकांश समय वह ईश्वर प्रार्थना में खर्च करता था। अपनी सल्तनत को वह खुदादाद यानी ईश्वर प्रदत्त कहा करता था। ईश्वर के अस्तित्व और उसकी पालकता में उसे इतना गहरा विश्वास था कि इस विश्वास का प्रभाव उसके जीवन के समस्त कार्यों पर पड़ता था। वास्तव में जिन चीज़ों ने उसे फांसने के लिए जाल का काम दिया, उसमें से एक उसका ईश्वर की सहायता में विश्वास था, क्योंकि वह ईश्वरीय सहायता पर इतना अधिक भरोसा करता था कि कभी-कभी अपनी रक्षा के दूसरे उपायों की अवहेलना कर जाता था। यह बयान एक विद्वान और प्रमाणिक अंग्रेज इतिहास लेखक का है। इसमें कोई शक नहीं, इस विषय में हैदर अली और टीपू सुल्तान में अंतर था। हैदर अली सम्राट अकबर के समान बिल्कुल आज़ाद ख्याल का था। टीपू सुल्तान ईश्वर में अधिक विश्वासी और धार्मिक विचार का था। हैदर अली किसी धर्म को भी पूर्ण या निभ्रांत नहीं समझता था। टीपू धार्मिक प्रवृत्ति का मनुष्य था और खासकर इस्लाम धर्म को मानता था। परंतु जिस तरह ईश्वर भक्त और विश्वासी मनुष्य टीपू था, उस तरह की धार्मिकता एक चीज़ है और धर्मांधता बिल्कुल दूसरी चीज़ है। अंग्रेज़ों और अंग्रेज़ों के धनकृत भारतीय लेखकों की पुस्तकों में टीपू की धर्मांधता और गैर मुसलमानों के साथ उसके अनुचित व्यवहार की इतनी कहानियाँ दर्ज हैं कि इस विषय में अपनी अंतिम राय कायम करने से पहले पंडित सुंदरलाल जी ने बहुत अधिक खोज की थी और इस विषय में उन्नीस सौ उनतीस में मैसूर राज के पुरातत्व विभाग के विद्वान डायरेक्टर डॉक्टर श्याम शास्त्री, मैसूर विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार श्रीयुत श्रीकांतिया और वहां के अन्य सज्जनों से बातचीत करके ही टीपू सुल्तान के बारे में अपनी यह राय कायम की है। और इसी पुस्तक से मैं अपनी ये सारी बातें आपको बता रहा हूँ, जो बहुत ही प्रामाणिक और सटीक किताब मानी जाती है। साथियों, video में सिर्फ इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।